नमस्कार दोस्तों, welcome our channel cric11hub पे आपको एक और बार स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे Mumbai Indians versus Sunrisers Hyderabad IPL 2024 match number 55 जो सिक्स में मंडे शाम साढ़े सात बजे वानखेड़े स्टेडियम Mumbai पे होने वाला है, उसी मैच के बारे में वीडियो पे बात करेंगे। पिच रिपोर्ट, दोस्तों पिच रिपोर्ट की बात करें तो हम लोग जानते ही हैं वानखेड़े जो है बैटिंग फ्रेंडली ट्रैक है, जहाँ पे ढेर सारे रन बनते हैं फास्ट इनिंग्स पे भी और वो रन आसानी से चेस डाउन भी यहाँ पे होता है। ग्राउंड डायमेंशनली छोटा भी है तो यहाँ पे बैट्समैन को बहुत ज़्यादा हेल्प मिलता है और सिक्सेस भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा लगता है। बॉलर के लिए बात करें तो शुरुआती ओवर में पेसर को थोड़ा बहुत मूवमेंट मिल सकता है एंड स्पिनर सेकेंड इनिंग्स पे शुरुआती कुछ ओवर्सों में थोड़ा बहुत उसको भी टर्न मिल सकता है, लेकिन कुछ ही समय के लिए, क्योंकि ड्यू का एक तो यहाँ पे खतरा रहता है, तो इसीलिए ज़्यादातर टीमें टॉस जीत के चेसिंग करना पसंद करता है, क्योंकि यहाँ पे 200 प्लस स्कोर भी आसानी से चेस डाउन होता है, तो इसीलिए टीमें जो है चेसिंग करना पसंद कर सकता है। एक और ध्यान देने वाली बात है कि अगर Mumbai सेकेंड इनिंग्स पे बैटिंग करेगा तो उस टाइम जल्दी विकेट भी गिर सकता है, जैसा हम लोग पिछले केकेआर वर्सेस Mumbai मैच पे देखे थे, तो ये भी आप ध्यान पे रखिएगा। तो थोड़ा सा अगर हैदराबाद फेवरेट टीम बनाइएगा आप तो आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अगर Mumbai पहले बैटिंग करेगा तो उस टाइम पे आप थोड़ा सा बैलेंस टीम बना लीजिएगा, लेकिन अगर Mumbai सेकेंड इनिंग्स से बैटिंग करेगा तो उस टाइम पे थोड़ा सा आप हैदराबाद फेवरेट टीम बनाइएगा, क्योंकि हैदराबाद थोड़ा सा फेवरेट दिख रहा है मेरे को। तो टीम बनाते समय ये थोड़ा सा ध्यान पे रखिएगा। हेड टू हेड रिकॉर्ड, दोस्तों हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें तो दो टीमें आपस में 22 मैच पे आमना सामना हुआ है, जिसमें से Mumbai 12 और हैदराबाद ने 10 मैच पे जीत हासिल किया है। तो रिकॉर्ड के मामले में Mumbai थोड़ा सा आगे, लेकिन टूर्नामेंट की बात करें तो टूर्नामेंट में पूरा उल्टा है, हैदराबाद बहुत ही आगे। टूर्नामेंट में 10 मैच खेल के 6 मैच पे जीत के साथ नंबर 4 के पोजीशन पे, और Mumbai टूर्नामेंट पे बाहर हो चुका है 11 मैच पे 3 मैच के जीत के साथ नंबर 10 सबसे नीचे है। तो टूर्नामेंट पे ऑलरेडी Mumbai बाहर हो चुका है, तो उसका कोई चिंता नहीं है मैच हारे या जीते, लेकिन हैदराबाद के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच है और Mumbai भी चाहेगा कि एक फाइट बैक करने का, तो एक फाइटेबल मैच की उम्मीद हम लोग कर सकता है वानखेड़े स्टेडियम पे। प्रोबेबल प्लेइंग 11, तो चलिए दोस्तों सबसे पहले Mumbai इंडियंस का प्रोबेबल प्लेइंग 11 देख लेते हैं। तो Mumbai के टीम पे कुछ चेंजेस हो सकता है। तो ओपनिंग में हम लोग रोहित शर्मा, उसके साथ wicket keeper batsman Ishan Kishan, Surya Kumar Yadav, Tilak Varma, Nehal Wadhera, कप्तान हार्दिक पांड्या, टिम डेविड या ब्रेविस में से किसी को हम लोग खेलते हुए देख सकता है, और नमन धीर और रोमारियो शेफर्ड में से किसी को हम लोग खेलते हुए देख सकता है। Mumbai की तरफ से ग्लेड कॉटेज, पीयूष चावला, जसप्रीत बुमराह और नवन तुषारा को हम लोग Mumbai Indians की तरफ से इस मैच पे खेलते हुए देख सकता है। Mumbai की तरफ से बॉलिंग की बात करें तो नवन तुषारा, जसप्रीत बुमराह, पीयूष चावला, ग्लेड कॉटेज, नवनदीप और रोमारियो सपाट में से जो भी खेलेगा उसके साथ हार्दिक पांड्या को हम लोग Mumbai इंडियंस की तरफ से बॉलिंग करते हुए देख सकता है। Mumbai की तरफ से शुरुआती ओवर की बात करें तो नवन तुषारा के साथ जसप्रीत बुमराह, उसके साथ ग्लेड कॉटेज को हम लोग शुरुआती पावर प्ले पे बॉलिंग करते हुए देख सकता है। डेथ ओवर की बात करें तो डेथ ओवर में जसप्रीत बुमराह के साथ ग्लेड कॉटेज आपको डेथ ओवर में बॉलिंग करते हुए देखेंगे Mumbai इंडियंस की तरफ से। उसके बाद सनराइजर्स हैदराबाद की बात करें तो ओपनिंग में ट्रेविस हेड, उसके साथ अभिषेक शर्मा, उसके बाद अरमनप्रीत सिंह, अरमनप्रीत सिंह को हैदराबाद चेंजेस कर सकता है। उसके बाद wicket keeper batsman Heinrich Klaasen, Nitish Kumar Reddy ये ऊपर प्रमोट भी हो सकता है। उसके बाद अब्दुल समाद, शहबाज अहमद, मार्को जैक्सन, कप्तान Pat Cummins, Bhuvneshwar Kumar, T Natarajan, Unadkat या मार्कंडे में से किसी को हम लोग हैदराबाद की तरफ से खेलते हुए देख सकता है। हैदराबाद की तरफ से बॉलिंग की बात करें तो उनादकट या मार्कंडे से जो भी खेलेगा उसके साथ T Natarajan, Bhuvneshwar Kumar, Pat Cummins, Marco Jansen, Shahbaz Ahmed और नीतीश कुमार रेड्डी और कभी-कभी पावर प्ले पे अभिषेक शर्मा भी आपको बॉलिंग करते हुए देख सकता है। हैदराबाद की तरफ से शुरुआती ओवर की बात करें तो आपको पहले ही बताया कि अभिषेक शर्मा कभी-कभी शुरुआती पावर प्ले पे एक दो ओवर डाल सकता है। उसके बाद भुवनेश्वर कुमार और टी नटराजन को हम लोग हैदराबाद की तरफ से शुरुआती ओवर में बॉलिंग करते हुए देखेंगे। डेथ ओवर में भी भुवनेश्वर कुमार के साथ नटराजन, उसके साथ पैट कमिंस आपको डेथ ओवर में बॉलिंग करते हुए देख सकता है सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से। स्मॉल लीग सेफेस्ट पिक, तो दोस्तों अपने स्मॉल लीग पे सेफेस्ट ऑप्शन मतलब जो कोर पिक रहेगा वो क्या रह सकता है। तो विकेट कीपर सेक्शन से सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से हेनरी क्लासन आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। बैटिंग सेक्शन से हैदराबाद की तरफ से ट्रेविस हेड और अभिषेक शर्मा को पिक कर सकते हो। Mumbai की तरफ से सूर्य कुमार यादव आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। ऑलराउंडर सेक्शन से Mumbai की तरफ से हार्दिक पांड्या और हैदराबाद की तरफ से नीतीश कुमार रेड्डी आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। बॉलिंग सेक्शन से आप Mumbai की तरफ से जसप्रीत बुमराह और हैदराबाद की तरफ से पैट कमिंस को ट्राई कर सकते हो। सूर्य कुमार यादव की बात करें तो बहुत ही टैलेंटेड बैट्समैन है, खासकर टी ट्वेंटी फॉर्मेट पे बहुत ही बेहतरीन प्लेयर है। लास्ट मैच पे भी इनको शुरुआत मिल गया था लेकिन आउट हो गया था। स्मॉल लीग पे आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। थोड़ा सा हिट और मिस्टेक वाला दिख रहा है इस सीजन पे, लेकिन स्मॉल लीग पे आपके लिए अच्छा ऑप्शन होगा। उसके बाद हार्दिक पांड्या की बात करें तो हार्दिक पांड्या भी आपके स्मॉल लीग पे बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। दो तीन ओवर बॉलिंग कर सकता है, शुरुआती पावर प्ले पे डेथ ओवर में भी कभी-कभी बॉलिंग करते हुए चला आता है। उसके साथ साथ बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट करेगा तो आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। उसके बाद बॉलिंग सेक्शन से आप जसप्रीत बुमराह को Mumbai की तरफ से छोड़ नहीं सकते हो, बहुत ही बढ़िया फॉर्म पे इकोनॉमिकल रह रहा है, दो तीन विकेट तो लेके जाता है, तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन, स्मॉल लीग पे आप इनको छोड़ नहीं सकते हो। उसके बाद हैदराबाद की तरफ से ट्रेविस हेड और अभिषेक शर्मा की बात करें तो बहुत ही टैलेंटेड बैट्समैन है और रिसेंट टाइम पे बहुत ही बढ़िया फॉर्म पे, जब तक क्रिस पे रुकेगा हिट करते हुए आएगा। कई बार हिट करने का चक्कर में आउट भी हो जाता है, लेकिन Mumbai का पिच ग्राउंड ग्राउंड छोटा है तो दोनों को मदद मिलेगा पिच से और आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। स्मॉल लीग पर आप इन दोनों को छोड़ नहीं सकते हो, खासकर अगर हैदराबाद पहले बैटिंग करेगा। उसके बाद नीतीश कुमार रेड्डी की बात करें तो लास्ट मैच में बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया था, ऑलराउंडर है, दो तीन ओवर बॉलिंग भी कर सकता है, तो आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है स्मॉल लीग पे। हेनरिक क्लासन की बात करें तो ये भी बहुत ही बेहतरीन प्लेयर है, खासकर Mumbai का पिच इनके लिए सूटेबल हो सकता है। उसके साथ साथ विकेट कीपिंग सेक्शन से भी आपको पॉइंट दिलाएगा, तो आपके स्मॉल लीग पे बहुत ही बढ़िया ऑप्शन। उसके बाद आप बॉलिंग सेक्शन से हैदराबाद की तरफ से पैट कमिंस को पिक कर सकते हो, अच्छा प्लेयर है, कभी कभी बॉलिंग के साथ साथ बैटिंग से भी कॉन्ट्रीब्यूट कर देता है, तो आपके स्मॉल लीग पे अच्छा ऑप्शन आप अपने टीम पे ट्राई कर सकते हो। स्मॉल लीग रिस्की पिक, तो दोस्तों अपने स्मॉल लीग पे थोड़ा सा रिस्क लेके किन लोगों को ट्राई कर सकते हो। तो विकेट कीपर सेक्शन से Mumbai की तरफ से ईशान किशन, बैटिंग सेक्शन से Mumbai की तरफ से तिलक वर्मा और रोहित शर्मा को पिक कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन से हैदराबाद की तरफ से टी नटराजन और Mumbai की तरफ से ग्लेट कॉटेज और नवन तुषारा को आप ट्राई कर सकते हो अपने टीम पे। Mumbai की तरफ से रोहित शर्मा और ईशान किशन की बात करें तो बहुत ही लाजवाब प्लेयर है, लेकिन रिसेंट टाइम पे फॉर्म कुछ खास नहीं चल रहा है, पूरा Mumbai का ही फॉर्म बहुत ही खराब चल रहा है। टूर्नामेंट में नंबर टेंथ के पोजीशन पे, तो इसीलिए बहुत ही खराब चल रहा है इन लोगों का फॉर्म। तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो सकता है, लेकिन थोड़ा सा रिस्क भी होगा। अगर आप चाहो तो अपने टीम पे ट्राई कर सकते हो, आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। स्मॉल लीग पे खासकर आपके लिए अच्छा ऑप्शन होगा भी। और तिलक वर्मा को भी ट्राई कर सकते हो, इस टूर्नामेंट पे अच्छा प्रदर्शन किया है, किसी किसी मैच पे जल्दी आउट भी हो गए हैं, लेकिन आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। आप चाहो तो अपने टीम पे ट्राई कर सकते हो। ग्लेट कॉटेज और नवन तुषारा की बात करें तो ये दोनों भी बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा Mumbai की तरफ से बॉलिंग सेक्शन से, खासकर नवन तुषारा लास्ट मैच पे बहुत ही ज़बरदस्त बॉलिंग किया था, जल्दी तीनों विकेट लिया था शुरुआती पावर प्ले पे। उसके साथ साथ ग्लेट कॉटेज को भी आप ट्राई कर सकते हो, ये भी शुरुआती पावर प्ले के साथ साथ डेथ ओवर में भी बॉलिंग करता है, तो आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है, आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। हैदराबाद की तरफ से आप टी नटराजन को ट्राई कर सकते हो, आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो सकता है, खासकर अगर हैदराबाद पहले बॉलिंग करेगा। सेकेंड बॉलिंग में भी ट्राई कर सकते हो, क्योंकि Mumbai का लाइनअप थोड़ा सा वीक दिख रहा है, तो इसीलिए टी नटराजन आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। एक विकेट टेकर है तो इनको विकेट मिलता रहता है, तो आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है, आप चाहो तो अपने टीम पे ट्राई कर सकते हो। Small league safest captain vice captain, तो दोस्तों अगर आप अपने स्मॉल लीग की टीम पे सेफेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन आप अगर बनाना चाहते हो तो विकेट कीपर सेक्शन से हैदराबाद की तरफ से हेनरिक क्लासन बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। बैटिंग सेक्शन से हैदराबाद की तरफ से ट्रेविस हेड और Mumbai की तरफ से आप सूर्या कुमार यादव को ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन से Mumbai की तरफ से जसप्रीत बुमराह बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो सकता है।
सूर्य कुमार यादव की बात करें तो बहुत ही टैलेंटेड बैट्समैन है, आपको पहले ही बता चुका है। खासकर टी ट्वेंटी फॉर्मेट पे बहुत ही बेहतरीन प्लेयर है। लास्ट मैच पे इनको शुरुआत भी मिल गया था, लेकिन बड़ा स्कोर में कन्वर्ट नहीं कर पाया है। तो इस सीजन कुछ खास नहीं गया है, लेकिन आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। आप चाहो तो अपने टीम पे ट्राई कर सकते हो, कैप्टन नहीं तो वाइस कैप्टन ऑप्शन आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। जसप्रीत बुमराह को भी आप ट्राई कर सकते हो, लास्ट मैच पे अच्छा खासा विकेट मिला था, इस सीजन में अच्छा खासा बॉलिंग कर रहा है और इकोनॉमिकल भी रह रहा है, तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा Mumbai की तरफ से। आप चाहो तो कैप्टन वाइस कैप्टन में ट्राई कर सकते हो, खासकर अगर Mumbai पहले बॉलिंग करेगा तो उस टाइम पे बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। उसके बाद हैदराबाद की तरफ से ट्रेविस हेड बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा, सबका चॉइस भी रहेगा। कैप्टन वाइस कैप्टन में आपके लिए मस्ट है पिक, आप चाहो तो अपने टीम पे ट्राई कर सकते हो, आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। हेनरी क्लासन भी बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो सकता है, थोड़ा सा नीचे टू डाउन या थ्री डाउन पे बैटिंग करते हुए आ सकता है, विकेट कीपिंग सेक्शन से भी आपको पॉइंट दिलाएगा, तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन। आप चाहो तो अपने टीम पे ट्राई कर सकते हो। मेरे ख्याल से ट्रेविस हेड को आप कैप्टन में ट्राई करिए, उसके साथ साथ जसप्रीत बुमराह, सूर्य कुमार यादव या हेनरी क्लासन के साथ आप वाइस कैप्टन में जा सकते हो। स्मॉल लीग पे आपके लिए बहुत ही बढ़िया हो सकता है। Small league risky captain vice captain, तो दोस्तों अगर आप अपने स्मॉल लीग पे थोड़ा सा रिस्की कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना चाहते हो तो विकेट कीपर सेक्शन से Mumbai की तरफ से ईशान किशन बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। बैटिंग सेक्शन से Mumbai की तरफ से रोहित शर्मा को ट्राई कर सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन से Mumbai की तरफ से हार्दिक पांड्या और हैदराबाद की तरफ से नीतीश कुमार रेड्डी आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। रोहित शर्मा और ईशान किशन की बात करें तो ऐसे तो रिक्सी ऑप्शन नहीं होगा, लेकिन रिसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं चल रहा है, इसीलिए थोड़ा सा रिक्सी हो सकता है। आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो, आपको रिस्क में रिवार्ड में बदल सकता है दोनों ही, तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। आप चाहे तो ट्राई कर सकते हो। हार्दिक पांड्या भी बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। बैटिंग बॉलिंग दोनों सेक्शन से आपको कंट्रीब्यूट कर सकता है। बॉलिंग से दो तीन ओवर बॉलिंग करेगा, चाहे शुरुआत में हो या डेथ ओवर में हो, कभी भी बॉलिंग करते हुए चले आता है, तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। उसके साथ साथ बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट करेगा, तो आप चाहो तो हार्दिक पांड्या को ट्राई कर सकते हो। नीतीश कुमार रेड्डी भी बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो सकता है हैदराबाद की तरफ से, अच्छा खासा बैटिंग कर रहा है, लास्ट मैच पे भी अच्छा स्कोर किया था, तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। उसके साथ साथ एक दो ओवर अगर बॉलिंग मिल जाएगा तो वो तो बोनस है, तो आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो नीतीश कुमार रेड्डी को, आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है कैप्टन वाइस कैप्टन में। यूनिक कैप्टन वाइस कैप्टन, तो दोस्तों अगर आप जीएल, मिनी जीएल या स्मॉल लीग पे टेन मेंबर्स तक अपने टीम पे यूनिक कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना चाहते हो तो बैटिंग सेक्शन से Mumbai की तरफ से नेहल वाधेरा आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो सकता है।
ऑलराउंडर सेक्शन से आप मार्को जैक्सन को ट्राई कर सकते हो हैदराबाद की तरफ से। बॉलिंग सेक्शन से हैदराबाद की तरफ से टी नटराजन और Mumbai की तरफ से नवन तुषारा आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। तो दोस्तों नेहल वढेरा आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। Mumbai का टॉप ऑर्डर का फॉर्म ऐसे भी कुछ खास नहीं चल रहा है, तो आप जिस टीम पे Mumbai का टॉप ऑर्डर को आप छोड़ रहे हो उस टीम पे नेहल वधेरा को आप ट्राई कर सकते हो। ये थ्री डाउन या फोर डाउन पे बैटिंग करते हुए देख सकता है Mumbai की तरफ से। बहुत ही टैलेंटेड बैट्समैन है और कुछ मैचों पे अच्छा परफॉर्मेंस करके दे भी चुका है, तो आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। उसके बाद नवन तुषारा की बात करें तो बहुत ही बेहतरीन श्रीलंकन पेसर है, शुरुआती पावर प्ले पे अच्छा खासा स्विंग निकालता है, तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। और वानखेड़े पे शुरुआती पावर प्ले पे पेसर को थोड़ा बहुत मूवमेंट भी मिल सकता है, तो इसीलिए नवन तुषार आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो, खासकर अगर Mumbai पहले बॉलिंग करेगा तो उस टाइम पे आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अब मार्को जैक्सन को ट्राई कर सकते हो हैदराबाद की तरफ से, आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। चार ओवर बॉलिंग करेगा, शुरुआती पावर प्ले पे बॉलिंग कर सकता है, उसके साथ साथ डेथ ओवर में भी एक आधा ओवर बॉलिंग करते हुए देख सकता है। लास्ट मैच में थोड़ा सा मार पड़ गया था, बहुत दिनों के बाद हैदराबाद की टीम के लिए वापसी कर रहा है, तो आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। टी नटराजन भी आपके लिए अच्छा ऑप्शन होगा, खासकर अगर हैदराबाद पहले बॉलिंग करेगा, सेकंड बॉलिंग पे भी ट्राई कर सकते हो, क्योंकि Mumbai का टॉप ऑर्डर कुछ खास नहीं चल रहा है, Mumbai का कंडीशन बहुत ही ख़राब है, तो इसीलिए टी नटराजन गुच्छों में भी लेके जा सकता है। तो आप चाहो तो अपनी टीम पर ट्राई कर सकते हो, आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। Mumbai versus Hyderabad dream eleven team.
उससे पहले दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे telegram channel को ज्वाइन नहीं किए तो जल्दी से टेलीग्राम पर जाकर सर्च करिए cric11hub ऑफिशियल, हमारे चैनल दिखाई देगा नीचे डिस्क्रिप्शन पर और कमेंट सेक्शन पर भी आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से भी आप डायरेक्ट टेलीग्राम पे जुड़ सकते हो। टेलीग्राम बहुत ही जरूरी है क्योंकि फाइनल अपडेट वहीं पे दिया जाएगा, तो टेलीग्राम पे जल्दी से जुड़ जाइए।
तो चलिए दोस्तों स्मॉल लीग का Dream11 Team क्या होगा वो देख लेते हैं। तो विकेट कीपर सेक्शन से हम लोगों ने हैदराबाद की तरफ से हेनरिक क्लासन और ईशान किशन को पिक किया है। दोनों ही बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। हेनरिक क्लासन टू डाउन या थ्री डाउन पे बैटिंग करते हुए देखेंगे, ईशान किशन ओपनिंग में बैटिंग करते हुए आएंगे, तो दोनों ही बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। खासकर Mumbai का पिच बैटिंग फ्रेंडली पिच रह सकता है, तो इसीलिए हम लोग इन दोनों को ही पिक किया है। आप चाहो तो अनमोलप्रीत सिंह को ट्राई कर सकते हो, अगर हैदराबाद इस मैच में भी उनको मौका दे तो आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। जीएल पे आप एक आधा टीम पे ट्राई कर लीजिएगा। उसके बाद बैटिंग सेक्शन पर चलते हैं। बैटिंग सेक्शन से हैदराबाद की तरफ से ट्रेविस हेड और अभिषेक शर्मा को पिक किया है और Mumbai की तरफ से सूर्य कुमार यादव, तिलक वर्मा और रोहित शर्मा को हम लोगों ने पिक किया है। आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा, पांचों ही बैटिंग फ्रेंडली पिच रह सकता है, तो इसीलिए हम लोगों ने यहाँ पे पांचों को ही पिक किया है। तिलक वर्मा थोड़ा सा नीचे बैटिंग करते हुए आ सकता है, लेकिन Mumbai का टॉप ऑर्डर कुछ खास नहीं चल रहा है, तो इसीलिए तिलक वर्मा भी आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। ट्रेविस हेड और अभिषेक शर्मा की बात करें तो दोनों ही बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहा है इस सीजन पे, आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा।
सूर्या कुमार यादव भी अच्छा कर सकता है, तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन। और उसके बाद रोहित शर्मा की बात करें तो कुछ मैचों पे अच्छा परफॉर्मेंस किया है, तो आप स्मॉल लीग पे इनको छोड़ नहीं सकते हो, आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। टिम डेविड और नेहल वधेरा को अगर टीम खिलाएगा तो उनको आप जीएल पे ट्राई कर लीजिएगा, आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। ऑलराउंडर सेक्शन से हार्दिक पांड्या और नीतीश कुमार रेड्डी को पिक किया है, दोनों ही बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा। हार्दिक पांड्या तो तीन ओवर बॉलिंग के साथ साथ बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट करेगा, तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन। नीतीश कुमार रेड्डी कुछ मैचों से अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है, टू डाउन पे बैटिंग करते हुए आएंगे हैदराबाद की तरफ से। उसके साथ साथ दो तीन ओवर अगर बॉलिंग कर लेगा तो वो बोनस है, तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होगा स्मॉल लीग पे। मार्को जैक्सन को आप ट्राई कर सकते हो, बहुत ही बेहतरीन प्लेयर है, लेकिन रिसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं है, तो इसीलिए हम लोगों ने छोड़ा है। शहबाज अहमद को आप जीएल पे ट्राई कर लीजिएगा। अगर रोमारियो शेफर्ड को Mumbai मौका दे तो उनको भी आप जीएल पे ट्राई कर सकते हो। उसके बाद बॉलिंग सेक्शन पे चलते हैं। बॉलिंग सेक्शन से हम लोगों ने जसप्रीत बुमराह को पिक किया है, मास्टर पिक। चाहे Mumbai पहले बॉलिंग करे या बाद में बॉलिंग करे, स्मॉल लीग पे आप इनको छोड़ नहीं सकते हो, तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन। हम लोगों ने पैट कमिंस को पिक किया है, आप चाहे तो टी नटराजन को ट्राई कर सकते हो। अगर हैदराबाद पहले बॉलिंग करेगा तो हम लोग पैट कमिंस को हटा के यहाँ पे टी नटराजन को पिक कर लेंगे। आप चाहो तो भुवनेश्वर कुमार, ग्लेड कॉटेज या नवन तुषारा को भी ट्राई कर सकते हो। भुवनेश्वर कुमार और नवन तुषारा अपने अपने टीम के लिए लास्ट मैच में बहुत ही ज़बरदस्त बॉलिंग किया था। ग्लेड कॉटेज भी आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। पीयूष चावला भी आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है, उन लोगों को आप जीएल पे ट्राई कर लीजिएगा। उनादकट या मार्कंडे में से जो भी खेलेगा उनको भी आप जीएल पे ट्राई कर सकते हो। उसके बाद कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो ट्रेविस हेड सबसे सेफेस्ट ऑप्शन, उनको हम लोगों ने कैप्टन में ट्राई किया है। सूर्या कुमार यादव को हम लोगों ने वाइस कैप्टन में ट्राई किया है। आप चाहे तो अन्य किसी के साथ भी जा सकते हो। ऑप्शन आपको वीडियो के अंदर पहले ही बता चुका है। तो ये रही हमारी अभी तक का टीम। फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।